मेरा आपर मारा कितरों की सान्य कि आपर साथ आप मेरा प्यार वार नमस्ते हैं और दोस्तों जैसी किस्णा, जैस्य करलविक। मेरी प्रश्ण हमें साफ स्धूश्ट में पीडिन हैं। हर एक समय आपका हर एक मिनिट हर एक सेकेंड आपका अच्छा घुझग करना है तो दोस्तों सोबे का समय जो होता है उस समय क JUST होता है हमारा सब्सकॉंसिस मैंट जो होता है उस समय 1965 होता है और मैं आपको लफ आट्रेक्ष्ट टीन एक टैकमीट बता रहा हूं कि हम जो जो भी सोचते हैं, जो भी हम बोलते हैं, वही चीज हम बन जाते हैं, हमारी सोच हमारा निर्मान करती है, हम अपने निर्माता खुद होते हैं, यानि कि हम अपने खुद ही ब्रह्म हैं, भगवान ने इस स्रिष्टी की रचना की है, आप लोगों ने सुना होगा, कि इस दुन लेकिन इंसान की जिन्दगी में जो वो कर्म करता है उसमें भगवान का कोई भी रोलकार नहीं होता है इंसान चाहे तो अपनी किस्मत को बिगाड सकता है अपने जीवन को अप जाहे तो बहुत उचा योप ले जा सकता है और वही चाहे तो अपनी जिन्दगी को अपने इसमें एक vibration होती है आपको एक चीज़ बता दू कि ब्रह्मान जो होता है हमारा जो universe है इसको यह नहीं पता है कि आप अच्छा बोल रहे हैं या बुरा बोल रहे हैं आप जो भी बोल रहे हैं उन चीज़ों को वो catch करता है जैसे कि एक example देता हूं मैं हमारा सरीर क्या है पंच चार तट्व तो यहां पर है present में जो अगनी वायु प्रिधिवी यह हमारे present thirds में है आकास सिरस्फ एक आकास है जो यहां पर धर्ति पर नहीं है हमारी body में नहीं है हमारी body में सिरीर कूद चार तत्व हैं और हमारा पांचवत तत्व ज है वह a arise वो है हमारी सोच, जो हम सोचते हैं तो एक्जांपल दे रहा हूँ आपको कि यदि सपोस्थ कि आपने एक दाना गेहूं का धर्ती में बोया ठीक है? अब उसमें से क्या है जब वो जैसे से बढ़ता है, जैसे से बढ़ेगा पीड़ बनेगा, पौधा बनेगा, उसमें फल लगेंगे तो उसमें से एक दाना से कितने दानी निकल रहे हैं? 25-30 दानी निकल गए तो यही चीज होती है, यह जो है धर्ती में जो बो रहे हैं यह हमको दोगना तोगना चाओगना अल्ला करके दे रहा है अब वही चीज हमारा आकास जो है पांचवा माइंड होता है, दिमाग में आकास तक दो हम जो भी बोलते हैं, जो भी सोचते हैं यह सीधे ब्रह्मांड कैच करता है यानि कि हम जो सोच है ब्रह्मांड में बीज बो रहे होते हैं और जब यह आकास में जाती है, और धीरे-धीरे क्या होता है, पोधा बनता है, पेड़ बनता है, फिर से फल आते हैं, और वही चीज़ हमारी जिन्दगी में रियल्टी बनने रखते हैं, तो आपको क्या करना है, अपनी सोच को सबसे पहले बदलना है, अपने आपको positive रखन हैं, तो आप लोग को क्या है, सुबह सुबह जो हम उठते हैं, हमारा subconscious mind जो होता है, अब चेतन मन, अब चेतन मन जो होता है, अगर ये किसी बात को accept कर लेता है, तो दोस्तों क्या होता है, कि वो चीज़ हमारी जिन्दगी में आकर्सित करने लगता है, और कोई भी चीज़ mind आपके लिए जिन्दगी में वही चीज़ अट्रैक्ट करने लगेगा, तो आपको सुबह उठकर के सरफ एक संकल्प लेना है, और डेली बोलना है, दो मिरिट का संकल्प है, ठीक, दो मिरिट भी नहीं लगींगे आपको बोलने में, लेकिन अगर ये आपने कर लिया, 21 द अमुरित वेला में कोई भी वर्ड अगर बोला जाये तो ब्रह्मान तुरंट उस चीज़ को कैच कर लेता है, आपनी विश भी बोल सकते हैं, आपनी मनुकामना बोल सकते हैं, और दोस्तों मनुकामना अगर इस टाइम पे अगर आप डेली पर डे अगर बोलेंगे, 100% जैसे ही खुलती है, तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं काफी वीडियों बता चुका हूँ कि अपने हतेलियों की दरसन करें, अपने हतेलियों को देखें, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी करमद्धे सरस्ति, करमूलितो गोविंदे, प्रभातिकर दरसनम, इतना करने के बाद में आपको क्या करना है, एक संकल्प लेना है कि आज मैं संकल्प लेता हूँ, आज से ले करके 21 दिन का मैं ये संकल्प लेता हूँ, कि मेरे साथ में जो भी होगा, अच्छा होगा, सिर्फ ये बोलना है आपको, तीन वार बोलना है कि आज से मैं 21 दिन का ये संकल्प लेता कि मेरे साथ में जो भी होगा, अच्छा होगा, मैं जो भी चाहता हूँ, उस चीज़ को मैं हासिल कर लूँगा, मेरे अंदर उतनी शक्ती है, परमात्मा हमेशा मेरे साथ है, ये चार लाइन आगको तीन बार बूलनी है, और डेली 21 दिन तक बूलनी है, फिर देखिए दोस्त अच्छा ही में बदल जाएगा, गैरेंटी है मेरी, कोई भी परशानिया कराने वाली होगी, और चल भी रही होगी परशानी, तो वो भी अच्छा ही में बदल जाएगी, बस आपको कंटीन्यू करना है 21 देज, उसके बास में 21 देज में, जब आपको उसका रिजल्ट मिलन लगेगा, तो दोस्तों मैं गैरेंटी लेता हूँ, कि आप लोग खुद अपने मन से से रेमिडियो करेंगे, फिर आपको बोलने की ज़रूत नहीं पड़ेगी, 21 दिन में आपकी आदत बन जाएगी, और आपको ये चीज करने में आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा और आपका दिमाग जो है, आप फिर इस ताइब पे आप अपने विश बोल सकते हैं, अपनी मन काम नहीं बोल सकते हैं, फिर आपकी जब आदत बन जाएगी, तो आपको बहुत अच्छा लगे करने में, और आप करते जाएगे, और अपनी जिंदिगी में हमेसा अच्छी चीजों को ही अट्रेक्ट करने लगें, जो भी चाहते हैं, हर वो चीज आपको मिलना सुरू हो जाएगी, यह नहीं बोल रहा हूँ कि एकडम से सब कुछ बिल जाएगी, लेकर जैसे हैं सब की प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी, आप करते जाएगे तो आपको खुद से करके देखिए दोस्तों, यहीं चाहता हूं दोस्तों कि आप लोग हमेसा अपनी जिन्दी में सक्सिस पाई, हमेसा सक्सिस्पल इंसान बने, और जो आप लोग की दिमाग में जो नेगेटिव थौट्स चलते रहते हैं, तो इन नेगेटिव थौट्स को आप हटा करके, कि जब भी आदा आता है आपको, मैं यहीं ओंड़ों कि पूरे दिमघरा प्रटते रहें, लेकिं जब भी आदाता है, तो तीन बार शिच को रिपीट कर दे, मेरे साथ में जो भी होगा, च्खे के लिए होगा, भगवान मेरे साथ है, और जब भी जिन्दिकी में दोस्तों आपके कोई परिशानी आती है, तो हमेशा ये चीज बोलिए कि परमात्मा मेरे साथ है, परमात्मा हमेशा मेरे साथ है, और जब भी आप कुछ अच्छा गाम करते हैं, ये आपके साथ में कुछ अच्छा होता है, तो हमेशा ग्रेटफुल रहे हैं, भगवान को हमेशा धन्य जितना धन्यवाद करेंगे जितना grateful रहेंगे उतनी blessings आपको मिलेगी multiply होके मिलेगी अगर एक परसेंट मिल रही है तो वही चीज़ आपको 100% मिलेगी यह law of attraction है दोस्तो नेचर है जो हम सोचेंगे जो हम बोलेंगे वो हमारे साथ में होने लगेगा क्योंकि ब्रह्मांड ही कि प्राउंड से बना हुआ है तो आप जो भी बोलेंगे जो भी सुनेंगे जो भी सोचेंगे वही चीज आप attract करेंगे और वैसे ही आप बनते जाएंगे तो आपको यह successful इसान बनना है तो हम ही सब बोलिए मैं successful हूं मैं हर जगे success हासिल करता हूं और मेरे अंदर वो ताकत है कि मैं हर चीज कर सकता हूं दोस्तों बस 21 दिन तक यह कर्च करके देख लिएजिए कि जो भी आप बनना चाहते हैं उस चीज को बस बोलना सुरू कर दीजिए आपकी जो vibration जो निकले कि ब्रह्मांड कैच करेगा देखे एक example और मैं आपको दे रहा हूं कि ब्रह्मांड क्या ब्रहिंज करेगा सुरू कि मेंन पॉइंट को किक करेगा दो ऐसे यगर आप बोलेंगे कि मेरी परेशानी खत्म हो गई परिषानी के रहे परिषाना के रहें अब ब्रह्मारी सब्सक्राइ सकता॔री सब्सक्राहिवण कुछ भी अगर बोलेंगे, अगर आप चाहते हैं कि आपके पास में पैसा बहुत आए, तो आपको यह बोलना है कि I am money magnet, मेरे पास में बहुत पैसा आ रहा है, मेरे पास में चारों तरफ से पैसा आ रहा है, और यही चीज ब्रह्म्य मुहूर्त में बोलेंगे, तो सच में वह आपके पास में बहुत पैसे आने लगेंगे, तो हम इसा अपने mind को positive रखिए और अपने subconscious mind को हम इसा positive affirmation दीजिए, मैं healthy हूँ, मेरे पास में बहुत पैसा आ रहा है, मैं successful इंसान हूँ, मैं बहुत powerful हूँ, ऐसे word use करिए और फिर देखिए आपके जिन्दिगे में miracle होने ल